आप सब का स्वागत है Pintool Tutorial में आज हम देखने वाले हैं कैसे याद रख सकते हम derivative का formula derivative calculus, integration calculus इस सब का formula कैसे याद रखते हैं बहुत प्रोब्लेम आते हैं में इसमें याद रखने में समट टाइम होता है relation कर भूल जाते हैं कि यह time किसके साथ था यह सब फिर symbol में टिग्नोमेट्री फंक्षिन्स जो छे होता है यह इस अद देख सकते हैं साइने साइने को सेक्स तेनेक्स आपको इस इस का ज्यान देना है देखिए मैंने लिखा है यह sequence आपको class 10 standard cbc का जो बूक है उसमें आपको यह स्टेंडर्ड यह sequence मिला होगा ठीक है तो आपको बस इस sequence को almost आप लोग में से बहुत सारे को यह sequence याद होगा हैं फिर आप calculus और बहुत सारा formula है तो देखिए इसे मैं कैसे logic में प्रिपर करता हूँ sin x cos x n x cos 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 x बस आपको बस इतना ही लिखना है दो बर sin x cos x cos x सेम चीज़ी 10 x cos x cos x cos x cos x cos x cos x ठीक है जिसे आप देख सकते मैंने दो बर लिखा है पहला वाला हमें बताएगा relation और यह दूसरा हमें बताएगा image ठीक है मतलब जैसे आप सिंपल ही देखते हो डिरैबिटी ओफ sin x is equal to cos x तो sin x कैसे cos x यह आपका relation सिंपल हो चुका है तो आप c with c कर दीजिए आप इसे याद रखने के c with c बोलते हुए याद कर सकते हैं c with c that means this again this word that means coat आपका कोसेक के साथ होगा और कोसेक आपका coat के साथ होगा ठीक है आप बचा हुआ टर्म को second ten इसको एक दुसा के साथ कर देजिए ठीक है यह आपका relation बन गया बस आपको यही arrowhead याद रखना है किस term कौन सा system किसके साथ जुरा हुआ है ठीक है अब देखिए यहां कुछ नहीं करना है आपको यह image है तो image कैसा अब जैसे आप इसको देख चुक है तो दोनों का कुछ कुछ नाम होगा image है तो आपका पहला होगा single इन दोनों का नाम होगा square और यह last itself and relation ठीक है जैसे कि आप देख सकते हैं आपको बस यादचा रखना है relation image relation कौन किसके साथ होता है image कैसा form होता है बस ठीक है अब आम लोग साइड आप देख सकते हैं derivative का यह छे ratio लिखा हुआ है जिसमें आपको बहुत problem होता है तो इसके लिए भी चलो follow करते हैं one two three ठीक है देखते हैं इसे पहले के आपको कुछ नहीं याद नेक है see always negative okay see always negative और दूसरा के लिए आपको कुछ नहीं करना है second में आपको relation के पास जाना है और इसके पास image ठीक है चलिए इसको fulfill करते हैं यह logic बनता हो गया आपको मान लीजिए आपको यह याद हो गया सबसे पहले आपको यह यह लिए आपको यह लिए याद कर लिए फिर इसे यह है तब देखते हैं इसे कैसे fulfill करते हैं सबसे पहले यह जितना भी आपका ratio होगा आपके वाद समय साब questions होता है तो questions है मतलब उससे answer find करना है देखिए अभी कैसे यह हमें याद है सबसे मान लेते हैं c always negative तो हम कुछ नहीं कर रहे हैं यहां जो भी c वाला term का questions पूछा जा रहा है उस पे हम एक negative डाल देते है that means c c ठीक है that means cos x का derivative का negative result होगा तो c वाला part simple से form होगा तो जो भी c वाला का derivative पूर्श रहे है जो भी c component का जो भी derivative वो negative में result आएगा ठीक है तो उसके कारण आपका c always negative होगी clear अब आप देख सकते हैं यह आपका fulfill होगी अब हम move करते हैं इस पे चलिए question लिखते है सबसे बेले d by dx of sin x तो देखिए आप c नहीं तो negative नहीं होगा positive होगा फिर relation पर आज यह relation sign किसके साथ होगा cos x के साथ चलिए यहां लिख दिए cos x फिर relation के बाद आपको कहा जाना है image single है sign क्या है single है ठीक है तो यह single है सही है फिर आप दिखिए cos cos क्या है negative आपने इतिके काम कर दिया relation दिखिए cos किसके साथ है simple है sin के साथ है आप यहां लिख दिए sin x फिर आप image के पास आजिए image कैसा दिखता है single होता है cos का भी तो single है fulfilled अब आप दिख दिखते है 10x जहां चे दिखिएगा 10x स्कॉस्कर दिखता share अब दिखिए सेक एक्स, यह तो आप ने कर दिया, relation, relation क्या है सेक का ? 10 है 10, 10x, ठीक है अब image में आ जाते है, image क्या होता है 10 का ? 10 नहीं स्टेक एक्स, तो सेक का क्या होता है दिखिए आप देख सकते है तो आपने यह तो relation लिख चुगा था तो आप क्या लिखेंगे इसल्फ मतलब इससे को लिखेंगे ठीक है फिर आप देखिए कोसेक एक्स कोसेक का रिलेशन किसके साथ है अब इसलिए सी विद सी था तो आप सिंबसरी वागम अगर सी विद सी रखें तो यह को डाल दीजिए कोटेक्स फिर इमेज के साथ होता है कोसेक का इसल्फ गन रिलेशन है रिलेशन आ गया इसल्फ तो आप देख सकते हैं यहां आपका डिराइविटीग का फॉर्मूला फुल्फिल होता है